हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। आज के वीडियो में हम स्टडी करेंगे कंप्यूटर ये विषय के 10 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। तो पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन में लिखा है, निम्नलिखित में से कौन सा डब्ल्यू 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 का सही रूप है? फर्स्ट ऑप्शन दिया है window world wide, second option दिया है web working window, third option दिया है world working web, fourth option दिया है वर्ल्ड वाइड वेब। तो डब्ल्यू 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 का अर्थ होता है वर्ल्ड वाइड वेब और ये ऑप्शन डी में लिखा है। तो ये क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन डी। और अब आज का सेकंड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, क्वेश्चन में लिखा है सीपीयू का क्या अर्थ है? फर्स्ट ऑप्शन दिया है central processing unit, second option दिया है control program unit, third option दिया है central program unit, fourth option दिया है कंट्रोल प्रोग्राम यूजेस। तो ये क्वेश्चन में सीपीयू का अर्थ पूछा है, तो सीपीयू का अर्थ होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो ये ऑप्शन ए में लिखा है, तो ये क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए। और अब थर्ड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, क्वेश्चन में लिखा है वह हार्डवेयर डिवाइस कौन सी है जिसे आमतौर पर कंप्यूटर का ब्रेन कहते हैं। फर्स्ट ऑप्शन दिया है रैम चिप, सेकंड ऑप्शन दिया है डाटा इनपुट, थर्ड ऑप्शन दिया है सीपीयू, फोर्थ ऑप्शन दिया है सेकेंडरी स्टोरेज। तो कंप्यूटर का ब्रेन किसको कहते हैं वो पूछा है, तो कंप्यूटर का ब्रेन सीपीयू को कहते हैं, यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को। तो ये क्वेश्चन का correct answer option C CPU. और अब आज का फोर्थ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, क्वेश्चन में लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटरों को टेलीफोन लाइनों का प्रयोग करके डाटा अंतरित करने की अनुमति देता है। फर्स्ट ऑप्शन दिया है कुंजी पटल, सेकंड ऑप्शन दिया है सीपीयू, थर्ड ऑप्शन दिया है मॉडम, फोर्थ ऑप्शन दिया है प्रिंटर। तो कंप्यूटर को डाटा अंतरित करने की अनुमति देता है मॉडम। तो ये क्वेश्चन का correct answer option C modem. और अब आज का फिफ्थ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, क्वेश्चन में लिखा है किसी प्रोग्राम में बग क्या होता है। फर्स्ट ऑप्शन दिया है स्टेटमेंट, सेकंड ऑप्शन दिया है एरर, थर्ड ऑप्शन दिया है सिग्नेचर, फोर्थ ऑप्शन दिया है बी और सी दोनों। तो किसी भी कंप्यूटर प्रोग्राम में जो बग आते हैं उसे एरर कहते हैं। तो ये क्वेश्चन का correct answer option B error. और अब आज का सिक्स्थ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, क्वेश्चन में लिखा है निम्नलिखित उत्पादों में से कौन सा उत्पाद पेंटियम ब्रांड से बेचा जाता है। तो पेंटियम ब्रांड से माइक्रो प्रोसेसर इसको बेचा जाता है। तो ये क्वेश्चन का correct answer option D micro processor. और अब आज का सेवंथ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, क्वेश्चन में लिखा है डब्ल्यू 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 के आविष्कारक तथा संस्थापक है। फर्स्ट ऑप्शन दिया है Tim Berners Lee, second option दिया है एन रसेल, थर्ड ऑप्शन दिया है Lee N Fiong, fourth option दिया है बिल गेट्स। तो डब्ल्यू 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 के आविष्कारक तथा संस्थापक टिम बर्नर्स ली है। तो ये क्वेश्चन का correct answer option A Tim Berners Lee. और अब एट्थ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, क्वेश्चन में लिखा है पहले इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर में क्या था। फर्स्ट ऑप्शन दिया है ट्रांजिस्टर, सेकंड ऑप्शन दिया है वॉल्व, थर्ड ऑप्शन दिया है क्रोड स्मृति, फोर्थ ऑप्शन दिया है अर्धचालक स्मृति। तो पहले इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर में वॉल्व था। तो ये क्वेश्चन का correct answer option B वोल्व। और अब आज का नाइन्थ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, क्वेश्चन में लिखा है भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया है? फर्स्ट ऑप्शन दिया है सी डैक, सेकंड ऑप्शन दिया है आईआईटी कानपुर, थर्ड ऑप्शन दिया है बार्क, फोर्थ ऑप्शन दिया है आईआईटी दिल्ली। तो भारत में परम सुपर कंप्यूटर का विकास सीडैक ये संस्था ने किया है। तो ये क्वेश्चन का correct answer option A CDAC. और अब लास्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, क्वेश्चन में लिखा है कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई है। फर्स्ट ऑप्शन दिया है बिट, सेकंड ऑप्शन दिया है बाइट, थर्ड ऑप्शन दिया है रिकॉर्ड, फोर्थ ऑप्शन दिया है फाइल। तो कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई बाइट होती है। तो ये क्वेश्चन का correct answer option B byte. तो आज के वीडियो में कंप्यूटर ये विषय पे हमने 10 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टडी कर लिए। उम्मीद करते हैं कि सभी क्वेश्चन और उनके आंसर्स आपको समझ में आ गए होंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और चैनल को भी SUBSCRIBE करें। आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। Thank you very much.